तो हेलो गाइस, मेरा नाम है आदित्यराज और आप देख रहे हो Hitech Community यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, अगर आप लोग भी OBS सॉफ्टवेयर की मदद से अपना जो गेम प्ले है उसको आप रिकॉर्ड करते हो और साथ ही साथ अपना जो ऑडियो है उसको भी आप रिकॉर्ड करते हो वो भी OBS की मदद से, तो आज के ये वीडियो कंप्लीट ज़रूर से देखना, क्योंकि दोस्तों बाय डिफ़ॉल्ट जब हम कोई भी सेटिंग नहीं करते हैं OBS के अंदर तो यहाँ पे होता क्या है कि हमारी जो ऑडियो होती है और हमारे जो गेम की जो ऑडियो होती है वो एक ही ऑडियो में रिकॉर्ड हो जाती है, जिसकी वजह से दोस्तों बाद में हम उसको एडिट नहीं कर पाते हैं। मतलब मान लीजिए कभी-कभी ऐसा होता है दोस्तों कि हमारी जो गेम की ऑडियो है वो हमारी ऑडियो से काफ़ी ज़्यादा होती है, जिस वजह से दोस्तों हमारा पूरा का पूरा जो क्लिप है वो बेकार हो जाता है। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह से आप दोस्तों इन दोनों ही ऑडियो को आप सेपरेट सेपरेट कैसे आप रिकॉर्ड कर सकते हो OBS की मदद से। तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और हम बढ़ते हैं अपने कंप्यूटर के स्क्रीन की तरफ। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो अभी मैं आ चुका हूँ अपने कंप्यूटर के स्क्रीन पे। तो सबसे पहले गाइस आपको सिंपली अपना जो OBS है उसको ओपन कर लेना है। अब गाइस OBS को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको फाइल का जो बटन देखने को मिलता है, आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर देना है और सेटिंग्स का आपको बटन देखने को मिल जाता है, आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक करके सेटिंग्स के अंदर आ जाना है। अब सेटिंग्स के अंदर आने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक आउटपुट का बटन देखने को मिलता है, आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप इसके ऊपर आ जाओगे यहाँ पे बाय डिफॉल्ट ये सिंपल पे रहता है, तो आपको यहाँ पे क्लिक करके एडवांस पे कर लेना है, ठीक है। अब इतना करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे आपको रिकॉर्डिंग का बटन देखने को मिलता है, आपको सिंपली इस रिकॉर्डिंग वाले बटन के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। क्योंकि मैं अभी OBS की मदद से रिकॉर्डिंग कर रहा हूं तो इन सेटिंग्स को मैं चेंज नहीं कर सकता। लेकिन दोस्तों आपको बेसिकली करना क्या है, ये बाय डिफॉल्ट एक ही ट्रैक पे यहाँ पे टिक होता है, जैसे कि आप देख पा रहे हो ये सिर्फ ट्रैक वन पे टिक होगा, ठीक है। तो आपको ट्रैक वन और ट्रैक टू पे भी आपको टिक लगा देना है, ठीक है। आपको ट्रैक टू पे टिक लगा देना है, उसके बाद आपको सिंपली ओके वाले बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। अब इतना करने के बाद दोस्तों आपको OBS के अंदर ये, ये जो ऑडियो आपको देखने को मिलते हैं, एक हमारी डेस्कटॉप ऑडियो और हमारी जो ऑडियो इनपुट कैप्चर जो कि हमारे माइक का ऑडियो है। तो गाइस आपको सिंपली करना क्या है, इन दोनों में से किसी एक में आपको यहाँ पे ये जो थ्री डॉट्स का बटन देखने को मिलता है, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको एडवांस्ड ऑडियो प्रॉपर्टीज देखने को मिल जाता है, आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप यहाँ पे आ जाते हो आपको कुछ इस तरह का ट्रैक आपको देखने को मिल जाता है, आपको जैसे आप देख पा रहे हो ट्रैक्स देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों आपको सिंपली करना क्या है कि आप जैसे कि आप देख पा रहे हो ट्रैक वन और ट्रैक वन पे टिक लगा है, ठीक है। लेकिन दोस्तों आपको दोनों को एक ट्रैक पे नहीं रखना है, आपको दोस्तों ट्रैक वन को आपको यहाँ पे हटा के आपको इसको ट्रैक टू पे कर देना है। दोस्तों आपकी जो ऑडियो है वो दो अलग-अलग लेयर्स पे रिकॉर्ड होंगी। दोस्तों कुछ इस तरह से आपको ये सेटिंग कर लेना है, उसके बाद क्लोज कर देना है, ठीक है। लेकिन एक चीज़ का आप ध्यान रखना, लेकिन अगर आप ट्रैक अलग-अलग रखते हो तो आपके स्ट्रीम पे आपकी ऑडियो नहीं जाएगी, ठीक है। अगर आप रिकॉर्डिंग भी करते हो, अगर आप स्ट्रीमिंग भी करते हो तो दोस्तों स्ट्रीम करने के लिए आपको फिर से आपको यहाँ पे आके इन दोनों ट्रैक को आपको सेम करना है, तभी आपकी दोनों ऑडियो आपके स्ट्रीम पे जाएगी। बाकी दोस्तों अब आप अगर इस वीडियो को आप एडिटिंग सॉफ्टवेयर में ओपन करोगे तो आपको दो दो यहाँ पे लेयर्स देखने को मिल जाएंगी, दो दो ऑडियो ट्रैक्स आपको देखने को मिल जाएगा। तो गाइस आई होप आप सभी को आज के जो वीडियो था ये पसंद आया, पसंद आया तो इसको लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि आप ऐसे काफी सारे इंफॉर्मेटिव वीडियोस को देख पाओ। सो गाइस आज का बस इतना है, मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।